छोड़े जाएंगे, चीते छोड़े जाएंगे, चीते छोड़े जाएंगे।
छोड़े तो गए मोदी जी के जन्मदिन था तो
मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर अफ्रीका से लाए गए चीते छोड़े जाएंगे। हाँ, एक लाख रुपए देंगे। ये बात मैं बोलता हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ, अपने परिवार की तरफ से मैं उस परिवार को जाके एक लाख रुपए दूंगा और अगर सरकार कहेगी तो सरकार के राहत कोष में दूंगा, एक लाख रुपए दूंगा जाके, अगर सरकार उन अपराधियों को फांसी की सजा देती है तो।
आप बात
देखिए, राम राज्य की बात मत करिए और राम को बदनाम मत करिए, ठीक है ना। राम के सुन लीजिए, राम, मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, राम को पढ़ के देख लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। राम ने तो पत्नी के खातिर, माता सीता के खातिर लंका तक की यात्रा क्या करी। हमारे यहाँ बेटी को देवी और लक्ष्मी समझकर पूजा जाता है, हमारे यहाँ तो बेटी के लिए लंका दहन कर दी जाती है।
मोहित जी, कल मोदी जी का जन्मदिन है, आप उनको बधाई क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन पर नरेंद्र मोदी जी को अपने जन्मदिन नहीं मनाना चाहिए।
हाँ,
देश के अंदर एक दिन का राष्ट्रीय शोक भी घोषित होना चाहिए। साथ साथ दो बड़ी घटना इस देश के अंदर घटित हो चुकी हैं। सबसे बड़ी बात, एक हिंदू बेटी के साथ में सबसे बड़ा मुद्दा कि उत्तर प्रदेश के अंदर एक बेटी के साथ में बलात्कार होता है तो दूसरी ओर एक बेटी को जला दिया जाता है। तो नरेंद्र मोदी जी किस मुंह से अपना जन्मदिन मनाएंगे, इस बात को आप मुझे बताइए।
मध्य प्रदेश में मनाएंगे
दूसरी बात, दूसरी बात, आज इस देश के अंदर सबसे बड़ा और सबसे बुरा दिन है, ये कह सकते हैं देश के इतिहास का। देश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर बाबा जी बुलडोजर से काम नहीं चलेगा, बुलडोजर बलात्कारियों के घर पर चलाइए, ठीक है ना, और बलात्कारियों को बीच चौराहे पे फांसी पर लटकाइए।
आप?
सुन लीजिए, बाबा जी तो एकदम गायब है, बाबा जी ने कोई स्टेटमेंट दिया है पर डिप्टी सीएम जी जी
हाँ, आप योगी जी पे सवाल उठा रहे हैं ना, योगी जी ने कहा है जो आ, मतलब जो दोषी हैं उनको इतनी कड़ी सजा दी जाएगी कि उनकी सात पुश्तें याद रखें।
वो हमने देख लिया था, वो हमने देख लिया था।
हाँ,
अगर आपने हाथरस के अपराधियों को कड़ी सजा दे दी होती तो शायद आज लखीमपुर की बेटी जिंदा होती, लखीमपुर की बेटी के साथ वो घटना नहीं हुई होती। अगर आपने अपनी पार्टी के एमएलए कुलदीप सिंह सेंगर को फांसी के फंदे पर झुला दिया होता तो आज लखीमपुर की बेटी जिंदा होती। अगर आपने राम रहीम आसाराम जैसों को जेल की रोटी ना खिलाकर उनको फांसी के फंदे पर लटकाया होता तो आज लखीमपुर और हाथरस दोनों की बेटियां जिंदा होती। किसी बाप की बेटी नहीं जाती और किसी मां की कोख नहीं उजड़ती, ये बात मैं आपको बता दूं। और आज मुझे शर्म आती है कि आप एक महिला होते हुए आप सरकार का साथ दे रही हैं, सरकार का साथ दे रही हैं। आपको सोचना चाहिए कि वो बेटी,
अब आप योगी जी पे सवाल उठा रहे हैं तो योगी जी ने तो स्टेटमेंट दिया है ना।
मैं आपको एक बात बोलता हूं, आप हर चीज को स्टेटमेंट से तुलना कर देते हैं। कहीं किसी की जान चली जाए तो वहां पर सरकार मुआवजा दे देती है। अरे मुआवजे से किसी मां की बेटी वापस नहीं आती है, मुआवजे से किसी बाप का बेटा वापस नहीं आता है। जो चला गया वो चला गया। आप ये बताइए, मुआवजा नहीं चाहिए उन, उन जो लोगों ने, जिन्होंने जिस तरीके से बेटी के साथ दुष्कर्म किया है उनको फांसी की सजा होनी चाहिए, मुआवजा नहीं चाहिए। और अगर आपको मुआवजा चाहिए तो मैं Mohit Sharma, मैं आपसे एक बात खुलेआम कहता हूं कि सरकार अगर फांसी लगाती है तो हम उन परिवार को अपनी तरफ से Mohit Sharma एक लाख रुपए देंगे। ये बात मैं बोलता हूं, मैं स्टूडेंट हूं, अपने परिवार की तरफ से मैं उस परिवार को जाके एक लाख रुपए दूंगा और अगर सरकार कहेगी तो सरकार के राहत कोष में दूंगा, एक लाख रुपए दूंगा जाके, अगर सरकार उन अपराधियों को फांसी की सजा देती है।
खास में बात
अरे यहाँ तो दिन दहाड़े बेटी सुरक्षित नहीं है तो रात को बारह बजे कौन अपनी बेटी को सड़क पे निकालेगा? एक बात मुझे बताइए बाबा जी, सिर्फ बुलडोजर से काम नहीं चलता, बेटियों के साथ बलात्कार की घटनाएं दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। आपका उत्तर प्रदेश एक असुरक्षित प्रदेश बन गया है, उसको उत्तम प्रदेश बनाइए। और आप बात करते हैं बिहार के जंगल राज की, चलिए बिहार में तो एक बार को गोली चल रही है, आपके यहाँ तो बेटियों की इज्जत और आबरू लुट रही है, लेकिन देश की मीडिया बिहार का जंगल राज दिखाती है, उत्तर प्रदेश का जंगल राज नहीं दिखाती, जहां बेटियों के साथ बलात्कार की घटनाएं बढ़ रही हैं। लेकिन आज सवाल उन तमाम बड़े-बड़े दलों से, बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, आरएसएस आज सड़क पे क्यों नहीं उतरता और लखीमपुर जाके उस बेटी के इंसाफ की मांग क्यों नहीं करता?
आपने मीडिया आपने मीडिया की बात कही, मीडिया लखीमपुर का केस दिखा रही है कि जिन लोगों जो आरोपी हैं वो मुस्लिम समुदाय से हैं।
एक बात आप मुझे बताइए, बलात्कार करने वाले चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, बिल्किस बानो के साथ जो बलात्कार किया वो कौन थे? ये बताइए ना। आप बलात्कारियों में जाति और धर्म तराशती हैं, आपको शर्म नहीं आती? उनमें एक अपराधी है जिसका नाम छोटू है, वो कौन है? मुसलमान है वो। बलात्कार करने वाला हिंदू हो मुसलमान हो, फांसी के फंदे पर लटकाया जाना चाहिए। और ये मांग इस देश के हर एक भारतीय की है जो भारत देश में रहता है, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, हर एक भारतीय कह रहा है कि लखीमपुर के बलात्कारियों को फांसी दो, फांसी दो और फांसी दो।
लेकिन इन सब मामलों में स्मृति ईरानी चुप हैं, कुछ नहीं बोला उन्होंने।
अरे स्मृति ईरानी की बेटी का आप बार के ऊपर आरोप उठाइए, स्मृति ईरानी की बेटी के ऊपर आप आरोप लगाइए। स्मृति ईरानी जी ऐसे बिलबिला उठती हैं और सदन में खड़े होकर चिल्लाती हैं, लखीमपुर के मामले में चुप और मौन हो जाती हैं, क्योंकि वो बेटी किसी गरीब माँ की बेटी है। वो बलात्कार उत्तर प्रदेश में होता है जहां योगी जी की सरकार है और योगी जी और मोदी जी को इनके सारे नेता और मंत्री प्रणाम और नतमस्तक करते हैं। मैं उत्तर प्रदेश की जनता को कहना चाहता हूं कि अगर आप आज भी नहीं समझे तो वो दिन दूर नहीं है जब इस देश के अंदर ये देश गुलाम तो होगा ही होगा, साथ ही साथ इस देश की महिलाएं सड़कों पर निकलने पे क्या, घर से बाहर निकलने पर बैन लग जाएगा, क्योंकि पता नहीं कब कौन हैवानियत का शिकार महिलाओं के साथ कर दे।
लेकिन मोहित जी बीजेपी की हैं इंदु गोस्वामी, उन्होंने अगर बिल्किस बानो पे सवाल पूछो तो उन्होंने कहा इन छोटे मुद्दों पे बात ना करके हमने जो बड़े काम किए हैं उनकी बात करें।
मैं आपको बोलता रहा हूं, इनके लिए बलात्कार का मुद्दा एक बहुत छोटा है, क्योंकि बलात्कार जो हो रहा है वो इस देश के अंदर गरीब माओ की बेटियों के साथ हो रहा है। बलात्कार जो है ये बलात्कार में हिंदू और मुसलमान तराश रहे हैं, ये कभी बेटियों को इंसाफ की लड़ाई नहीं लड़ते। असल में जब जिसकी पार्टी का एमएलए बलात्कारी हो, असल में जिसकी पार्टी के नेता असेंबली में बैठकर पॉर्न वीडियो देखते हो, वहां आप महिला सुरक्षा की गुहार लगाते हैं, वहां आप महिला सुरक्षा की सोचते हैं, ये बताइए आप मुझे।
लेकिन योगी राज में तो ये कहा जा रहा था कि राम राज बन रहा है,
देखिए, राम राज्य की बात मत करिए और राम को बदनाम मत करिए, ठीक है ना। राम के सुन लीजिए, राम, मैं क्या बोल रहा हूं आपसे, राम को पढ़ के देख लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा।
कहा गया था ना योगी राज में राम राज बन रहा है उत्तर प्रदेश।
राम ने तो पत्नी के खातिर, माता सीता के खातिर लंका तक की यात्रा क्या करी। हमारे यहाँ बेटी को देवी और लक्ष्मी समझकर पूजा जाता है, हमारे यहाँ तो बेटी के लिए लंका दहन कर दी जाती है, और आप बात कर रही हैं राम राज्य की। ये कैसा राम राज्य है? और राम राज्य की बात करें, चाहे आप रावण की बात करें, कभी रावण ने भी किसी स्त्री के साथ में माँ सीता उनके पास जरूर थी, लेकिन कभी उनके साथ इस प्रकार का दुर्व्यवहार नहीं किया। ना तो ये राम का राज्य चल रहा है, ना ये रावण का राज्य चल रहा है। ये तो मैं बता दूं, ये तो अपराधियों का राज्य चल रहा है। ये तो बाबा जैसे लोग जिनकी पार्टी के नेता एमएलए बलात्कारी, भले ही आप पार्टी से निकाल, निकाल दें इनको, लेकिन वो बलात्कारी थे, हैं और रहेंगे, और वो बलात्कारियों का दाग आपका भी नहीं हटा सकते। इस देश ने हाथरस कांड देखा, इस देश ने उन्नाव कांड देखा, इस देश ने हाथरस के बाद में दिल्ली के अंदर निर्भया कांड देखा। इतनी सारी दर्दनाक घटनाओं के बावजूद अगर इस देश एक सख्त एक्शन न ले, इस देश की सरकार कोई सख्त एक्शन न ले, तो बड़े ही दुर्भाग्य की बात है। दूसरी बात ये, अगर नरेंद्र मोदी जी का, उनकी भतीजी का बटुआ चुर जाए, एक सेकंड में मिल जाता है, और बेटी के साथ बलात्कार हो जाए तो बलात्कारियों को फांसी नहीं चलती, कोर्ट चलता रहता है, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख चलती रहती है।
अब देखना योगी जी ने लखीमपुर
ये अपराधियों को पकड़े जाने से क्या होगा? मैं आपसे एक बात कहता हूं, सुन लीजिए, अपराधी तो कुलदीप सिंह सेंगर भी पकड़ा गया, राम रहीम भी पकड़ा गया, चिन्मयानंद भी पकड़ा गया, नित्यानंद भी पकड़ा गया, आसाराम भी पकड़ा गया, पकड़े गए हाथरस वाले भी, लेकिन हुआ क्या?
सख्ती तो है ना योगी में,
ये पूछता हूं, हुआ क्या? अगर इन बलात्कारियों को फास्ट ट्रैक कोर्ट के जरिए फांसी दे दी गई होती तो मैं आज भी कहता हूं लखीमपुर की बेटी आपके और हमारे बीच जीवित होती, आज हाथरस की बेटी आपके और हमारे बीच जीवित होती। लेकिन इन बलात्कारियों को देखिए आप, ये सरकार के नेताओं को देखिए, ये बलात्कारियों में जाति, धर्म और मजहब तराशते हैं। मैं पूछता हूं, बिल्किस बानो एक महिला है या मुसलमान है? पहले क्या है?
महिला
पहले महिला है ना, तो आप महिला की बात करिए। आज हाथरस में जो जिस प्रकार की घटना होती है या Lakhimpur kheri में जो घटना होती है या एक बेटी को जला दिया जाता है, क्या ये घटनाएं एक महिला को हिलाकर नहीं रखती हैं? एक महिला जो असेंबली में, सदन में बैठ के चाहे तो उन महिलाओं के लिए आवाज उठा सकती है, लेकिन नहीं उठाती, क्योंकि जनाब वहां पर योगी जी का शासन प्रणाली है। योगी जी और मोदी जी मिलके स्मृति ईरानी को अगली बार मंत्री नहीं बनाएंगे अगर वो उनकी बुराई कर देंगे और महिलाओं की आवाज उठा देंगी। लेकिन मैं बता दूं आपको, मंत्री बनाने वाला स्मृति ईरानी जी इस देश की जनता है, नरेंद्र मोदी या अमित शाह नहीं है। तो आप अगर महिला होते हुए महिला की आवाज नहीं उठाती हैं तो भूल जाइए, कोई महिला आपको वोट देगी भी। और आप भारत देश के पूर्व प्रधानमंत्री को चूड़ियां भेजने का काम कर रही थी, अगर आप lakhimpur kheri के अपराधियों को सजा ना दिलवा पाए, उनको सजा से मतलब ये नहीं कि जेल के अंदर डाल दें, अगर फांसी के फंदे पर ना झुलवा पाए तो वही चूड़ियां अपने प्रदेश के नेता और मंत्रियों को दे दीजिएगा और कह दीजिएगा वो चूड़ियां पहन लें, क्योंकि आप अगर इस देश में बहन बेटियों की इज्जत और आबरू की हिफाजत नहीं कर सकते तो आप लोगों का नेता और मंत्री की कुर्सी पर बने रहने का कोई हक नहीं है।
मोहित जी, कल मोदी जी का जन्मदिन है, सभी प- जितने भी नेता हैं सब उनको बधाई दे रहे हैं, आप भी बधाई दे रहे हैं।
मैं क्यों बधाई दूंगा? मैंने शुरुआत इसी चीज से करी जब एक जगह बेटी के साथ बलात्कार हुआ है, मोदी जी जन्मदिन मनाएंगे। दूसरी ओर कम से कम दस दिन से ज्यादा हो गए, कई चैनल ऐसे हैं शेर छोड़े जाएंगे, चीते छोड़े जाएंगे, चीते छोड़े जाएंगे।
हाँ। छोड़े तो गए मोदी जी ने जैसे ही उठाया तो चीते दौड़ने लगे।
मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर अफ्रीका से लाए गए चीते छोड़े जाएंगे।
हाँ।
रोजगार कब छोड़ेंगे?
अच्छा।
रोजगार कब छोड़ेंगे जरा ये तो बताइए। चीते तो छूट गए, वो नाम ये भी ऐसे मंगाकर चीते तो छोड़ दिए। देश के अंदर जो बेरोजगार युवा सड़क पे घूम रहे हैं, लाखों करोड़ों रुपए के चीते मंगवा लिए आपने, ठीक है, लेकिन देश के नौजवानों को रोजगार देने के लिए सरकार पे फंड नहीं है, सरकार पे पैसा नहीं है। लेकिन आप सुनिए, मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर चीते छोड़ने जरूरी थे। सरकार का फर्ज है मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर, प्रधानमंत्री के जन्मदिन के अवसर पर देश के नौजवानों को सौगात दी जाती कि दो करोड़ रोजगार का जो वादा किया।
नवजात बच्चे, नवजात मोहित जी बात,
सिर्फ तमिलनाडु में बीजेपी की सरकार है और कहीं नवजात बच्चे नहीं है।
दिल्ली में इस पे एक रेस्टोरेंट है, वहां पे स्पेशल कुछ कल होगा खाने के लिए, खाने के लिए कल कुछ स्पेशल होगा।
क्या होगा सुन लीजिए, उन उस रेस्टोरेंट में जाकर कल ग्राउंड रिपोर्ट कर लीजिएगा, आपको पता चल जाए। अगर एक भीख मांगने वाले गरीब को अंदर घुसने भी जाने दिया जाए। एक बात आप मुझे बताइए, एक काम करिए ना, आप भी खाली मोदी जी के जन्मदिन पे खाया करिए, उसके बाद मत खाइए। मतलब एक दिन रोटी खिला दीजिए, उसके बाद कोई भूख से मरे तो मरे। आपको पता है मानव सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? हर दिन भारत देश में कितने लोग भूख के कारण मरते हैं, भूखे पेट सोते हैं, आप जानती हैं? मोदी जी के अवसर पर एक दिन अगर खाना बट रहा है तो आप ढोल पीट दीजिए।
मध्य प्रदेश में बर्थडे मनाएंगे मोदी जी।
हैं?
हाँ,
जन्मदिन सुन लीजिए, जन्मदिन बिल्कुल नहीं मनेगा, ये berojgari Divas के रूप में मनेगा। देश का नौजवान बेरोजगार है, बेटियों के साथ। आप एक बात मुझे बताइए, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री आप कह रही हैं, नहीं नहीं
ऐसे प्रधानमंत्री का बर्थडे है तो विश्व गुरु बना रहे हैं देश को, आप कह रहे हैं उनका जन्मदिन ना मनाया जाए।
विश्व गुरु। चलिए एक बात मुझे बताइए, कौन से ऐसे देश हैं जहां बलात्कार होते हैं जितने भारत में हो रहे हैं? बताइए। बांग्लादेश का एक जज क्या कहता है पता है आपको? बलात्कारियों को फांसी की सजा देते हुए कि इसको भारत मत समझिएगा। अब आप सोच लीजिए, जब इस प्रकार की बातें कही जा रही हैं तो आपको शर्म नहीं आती है?
मोदी जी कल एक बार फिर अपनी माँ से मिलने जा रहे हैं जन्मदिन पर।
वो क्या है, साल छह महीने में, और कल जाएंगे, हो सकता है कल रो भी दें। साल छह महीने का प्रोग्राम होता है और उसमें इतनी फोटोग्राफी होती है, इतनी फोटोग्राफी होती है जो आप ये समझ लीजिए पूरे साल नहीं होती है, पूरे साल की कसर पूरी कर देते हैं मोदी जी एक बार मिलने में। और कल जाएंगे, थोड़ा बहुत इमोशनली ड्रामा भी करेंगे, लेकिन देख लीजिएगा आप भी ना तो lakhimpur kheri की बेटी के ऊपर बोलेंगे, अभी भी नहीं बोले हैं, अभी तक नहीं बोले हैं। वो व्यक्ति जो अगर जो अंग्रेज हमारा खून चूस गए उनके नाम पर ये एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित करते हैं, लेकिन जब इस देश के अंदर हिंदुओं के सबसे बड़े गुरु, जिन हिंदुओं को ये बोलते हैं ठेका ले रखा है, उन हिंदुओं के सबसे बड़े गुरु महाराज स्वरूपानंद सरस्वती जी का जब निधन होता है तो एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित नहीं किया जाता।
रशिया गए हैं।
तो ये आदमी ऐसा है जिसने लाखों करोड़ों रुपया सिर्फ विदेशी यात्रा पे घूमने में खर्च कर दिया, लेकिन आज तक कोई इन्वेस्टर नहीं आया हिंदुस्तान में। और जो इन्वेस्टर आते हैं तो भारत देश की स्थिति इतनी खराब कर देते हैं हिंदू मुसलमान करा के कि वो इन्वेस्टर भी भग जाता है। ये तो स्थिति कर रखी है। आप मुझे बताइए, मोदी जी दुबई गए, सऊदी गए, अमेरिका गए, यूके गए, यूनाइटेड किंगडम गए, रशिया गए, नामीबिया गए, कोलंबिया गए, दक्षिण अफ्रीका गए, प्रिटोरिया गए, लंदन गए, ब्रिटेन गए। बता दीजिए आज तक कौन इन्वेस्टर आया है, कितने युवाओं को रोजगार मिला है। बल्कि आप ये डाटा उठाकर देखिए कि कितने भारत देश के लोगों ने भारत देश की नागरिकता को छोड़ा है। अब भारत देश की नागरिकता छोड़ने वाला कोई गरीब आदमी तो होगा नहीं, निश्चित तौर पर कोई बड़ा मोटा आसामी होगा जो भारत देश की नागरिकता छोड़कर किसी और देश की नागरिकता ले रहा है।
कल
सोच लीजिए आप इस बात को।
कल मोदी जी का जन्मदिन है, शायद कल कोई योजना भी लॉन्च कर सकते हैं।
योजना लॉन्च करनी है। मैं वाकई में मोहित शर्मा नरेंद्र मोदी जी की तारीफ करेंगे और पूरा देश नरेंद्र मोदी की तारीफ करेगा। अगर कल मोदी जी के अवसर पर नरेंद्र मोदी जी राष्ट्रपति के द्वारा जिन बेटियों के साथ बलात्कार हुआ है उन सभी के लिए फांसी का वारंट लेकर आए, उनके लिए फांसी की सजा का प्रावधान लेकर आए, तो पूरा देश कल मोदी जी के जन्मदिन को मनाएगा और बड़ी खुशी के साथ मनाएगा। और वो बाप को भी खुशी होगी, उस माँ को भी खुशी होगी कि उसकी बेटी के साथ बलात्कार करने वाले को फांसी की सजा हुई है।
तो देश तो मोदी जी देश तो मोदी जी का जन्मदिन मना रहा है ना।
लेकिन आप लोग, आप लोग बलात्कार में कहते हैं वो लड़की दलित है, आप लोग कहते हैं कि वो बलात्कार में वो मुस्लिम है। अरे वो भारत देश की बेटी है, वो हिंदुस्तान की बेटी है, वो इस मुल्क की बेटी है और हमारा फर्ज बनता है कि हम उस मुल्क की बेटी के लिए आवाज उठाएं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।